नंबर नाइन पे बात करते हैं Rupsi Airport के बारे में, जिसका निर्माण Assam राज्य में किया जा रहा है। Rupsi Airport एक अंडर कंस्ट्रक्शन Airport है, जिसका निर्माण Assam के धुबरी डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। यह Airport एक डोमेस्टिक Airport होगा और इसका परिसर तीन सौ सैंतीस एकड़ लैंड एरिया में फैला होगा और इस Airport की समुद्र तल से ऊंचाई या एलिवेशन 40 मीटर होगी। Rupsi Airport में एक रनवे होगा जिसकी लंबाई एक मीटर होगी। यह Airport स्ट्रेटेजिकली भी हमारे देश के लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि बांग्लादेश, भूटान और चाइना की बॉर्डर इस Airport से ज्यादा दूर नहीं है और इस Airport के कारण नॉर्थ ईस्ट, इसके साथ ही भूटान में भी पर्यटन के क्षेत्र को बढ़ावा मिलेगा। इस Airport के कारण टूरिस्ट भूटान की एंट्री सिटी फुंटसोलिंग तक काफी आसानी से पहुंच पाएंगे। इसके साथ ही Rupsi Airport के कारण बागडोगरा इंटरनेशनल Airport से ट्रैफिक लोड भी रिड्यूस होगा। यह Airport पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है और उम्मीद है कि जनवरी 2021 में ऑपरेशनल हो जाएगा एवं इसके निर्माण में लगभग उनहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं और इसका निर्माण कार्य फरवरी 2019 में शुरू हुआ था। इस Airport का निर्माण गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की उड़ान स्कीम के अंतर्गत किया गया है। इतना ही नहीं, इन नए एयरपोर्ट्स के अलावा भी हमारे देश के बहुत सारे एग्जिस्टिंग एयरपोर्ट्स को अपग्रेड करने का काम चल रहा है और उनके टर्मिनल बिल्डिंग्स का एक्सपेंशन किया जा रहा है और इनके कारण हमारे देश के एविएशन सेक्टर को बूस्ट मिलेगा।